हाथिस अबाद में वजीर आजम कामिसी वेट कार्ट पोज़ान का उज्जा गर्लियों और रुकावदों के बावजीद दूर्प्याती काम जारी रखे त्यासत के पाउलिंग स्केशन्स करोते हैं कमान इदारों अपनी आएनी वुदूद में काम करते हुए एक दूसरे का एक पराम करें मुजीर आजम चार्पान अबादी का तक्रीप से खिताब ओ मियाँ खूप पंजाब सजाया चड़ कहता जाल बचाया मियाँ सब्दा दर्द बढ़ाया लोगरां का सैस्मा पेरी दिन्या में गोंज रहा है सावित होजा के पैसले अंपायर की उंगली से नहीं अदाम के अंगूठे से होते हैं लोगरां के अदाम में बोच के तकद्दिक से बाहार किया सिब्दीक खान कांजू हमारे मुखलिस टाकी से उनके बोचे अद्दिर रहां कांजू भी लोगरां के अदाम की खिद्मत कर रहे है तारिफ वजीर आजा मुखंब निवास स्रीप का दर्कर्द कर्मेंचंट से खिताब अर्द रुपए के अर्जे मास कराने वालों का अवाल में हिसाब ले लिया मुखलिक तारिफ सब्सक्राइब तरक्याति कांज मुखलिक निवाद्मेंट में एक मागा राज्मी बिज्विक आदाना की मुखलिक निवास स्रीप का लोग्रामे कर्मेंचन से खिताब मुखलिक निवी गन्म के सब्सक्राइब और सारिफ वजीर अवास स्रीप कि तदारत में वाहर में इजनाथ वजीर आसम शाहिद खात आना बाकी, वजीर आना पंजाब, पीकर खामी असंदी और वजीर रेलेलेटी शिकर, मुल्की मज्मूर स्यासी सिज़ते हास में इस अहम उमूर पर सबाद में ख्याद. पसमागा और सम आमजोनिवारे पक्ते तक, इलाज की सहुलिया तोचाने पर खुचित की सबच्य दीजाए. तेखिदा इलाज में आसानी पेदा सर्जी के लिए पिद्धी तोफ्सीद के तरोप दिया जाए. पदर मनें हुटें का रावल पिंडी में बैने लखानी खाडियोक एलेक्ट्रोफिजियालोजी काउसर इस लिखिताओ. नाहार की इंसदाब बहश्यकदर्दी की अदालत में जैनद पत्ल के साथ पैसला सुना दिया गया. पातिल इम्रान अली को चार मर्टबा सजाए मौप, एक मर्टबा उनर कर्ट की सजा, पातिल के बट्टीस लाख रिकर्ट जुर्माने की भी सजा सुनाए गई. अलेक्षिन काजियनल में इसाथदार के सनेट अलेक्षिन में में की इजाज़त देती, रिपरिमिंग आसिसर का पैसला का अगल करार, इसाथदार ये पारज़ा के माम बच्जी मिस्टरिग रोने का पैसला चालूंच की आथा. लेडरां के आगाम ने जहांदीर करीम को बच्जी मिस्टरिग निवास चीडिग का पैसला सुना दिया, जूट और एटियम की स्कास के मुष्छिग दिया, शेख फुर्बा के आदाम भी कल, शामित वजीरास मुष्छिग निवास चरीम का तक्रीमित अक्राइब करेंगे स्कीन को कराची वी जिसकीन नी आहम पुद्माद की समाच अदाले से उत्मा का शेजीन में लोमन को अस्पतार से जेल मिल्टकिल करके रिपोर्स पेश करने और सक्रेटरी तामिम को सुझताथ सर्पाइम स्कीन को जरुवी तभूल्याद पराम करने का हुकू इस fight के सास्थ दुन्या के दूसरे मुलकों से तालुक आप चाहते हैं किसी भबाव में नहीं आँए अनरीका बुकाम बटाम्याय-न isso पिलाफ ताकितनी कामगादियों को सरहा गया काबंदियों से दश्यदगर्दी के खिराफ जंग मुतासिर होगी वजीर दाफला एहसन इक्वाल की नारवाल में मीडिया से गुप सब्सक्राइब मख्बूदा कश्मीर बतश्मीरी मजरबंदों की जल्लुखिते की जेले में मुट्रियत रहमिना मौमद जीसस मदीन के बहुमाना कत्री के खिलाफ मुकम्मल हर्टाइब फटाइब की काई मुट्रिका होगे प्रादिस में भी ताबिस प्राइब कर मिगाहिरीं पर टाकत करदे शियाल इस्तमाल मुकद अट्राइब ज्क्राइब मुल्क बर में ऑपरेशन गबन फटाइब का अमजादी से जारी तंजाब रेज़र्स हसास इदारों और इरिक फिलिस की डीजी खान में का रवाई तीम जशत गर्दाराइब अपने हाँ जोना बारी भी बराबद द्धा मतार आवाई का ने किसको भो तुब हो जेएब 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 जऺुद आजिंके केबार शहुरत पाने वाले मॉन्ना लाहोरी इन्तकाल कर गगे मुल्क जङएब तजनाबा कल अबा कि जाएगी वजिर ममलक ते तलाथ मरियम औरंजेग का मारूफ तंकार से इंतकार तर दुख और अस्तोस का इधार शाम के सुबा इद्वित ने जन्डी तयारों की बंबारी मुताबिद अफादरात और जखमे शामी जद्वित तयारों की रहाशी इदाके पर शदीद बंबारी से दोश्तरी अमारतें मलबे का धेर बंगे मलबे तले दबे अफाद को निकालने का काम जारी खालने के तंहों की सास्तरी अगे मगा इद्वन से बंगे पोड़ा उस्लंबद यिर मत्तरी बंगे श्लंबद ने जद्वित अवड़ चोने की तंहों की सास्तरी अव ठीजिय बंगे पाकित्तान ने पुर्ची को एक मुकाबल में आठ गोल से हरा दिया, टर्णमेंट सें पाकित्तान गाथी, निवाथी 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 शरीक. और अला दरावर के इलाके में जोनिस्तान जजए जीप रावी, साच गाड़ियां रेस में शरी, तीम खावादीन ड्रावर से भी जानित सढ़ी, ड्राविग का शामडार मुझाहिरा. अब जान चुके हैं, खबरों के तफसीर की जाने बढ़ते हुए, तब से पहले आपको आगाह करेंगे कि वजीर आतम, शाहिद खाका नबासी ले कहा है कि अवाब के नुमाइंदें को गलत नामों से पकारना पादल कबूल नहीं है. साथ हुए यह भी कहना है कि तमाम इदारे अपनी आईनी हुदूद में काम करते हुए, एक दूश्रे का एहतराम करें। हम इदारों का इतराम करते हैं, इदारों को एक दूसरे का इतराम करना उन पर लाजिम है। यह आईनी आदारे हैं। अगर बीस करोड अवाम के नवाइंगों को यह लकट दिया जाए, तो यह हमें काबल कबूल नहीं है। आज आप अख़वार को इख़वार उठागर देख लें, किसी दिन भी देख लें। आपको मुल्क में एक ही मुल्दम नजर आएगा उसका नाम मिया नवाज शरीफ है। किसी ओपर कोई ज़ाम नहीं है, ना कोई शाथते हैं, ना कोई एक्यूजेशन हैं, ना कोई करॉप्शन की बात हैं, लेकिन मुकदमे उदालतों में चल रहे हैं। इन चीज़ों को खत्म करने की जरूवत हैं, ये चीज़ें मुल्क के मफाद में नहीं हैं। स्यासत के फैसले अबाम पूरिंज सेशन पर करते हैं। और मिया नुखवीव की सियासत के फैसला लूफरा के अबाम ने पूरिंज सेशन पर कर दिया है। ही सब्सक्राइब और झालि थाहिए और स्फ़ार्याबर्यूमेंlara काने आध्यसी और फॉल आ होता है आथे मिधाय हैंगे किशी और अधास भीरेका इस तरहों को जाते हैं one no unimplement किये जाते हैं कोई दो राए नहीं है चाए अगान कबूल करे या ना करे तावीश कबूल करे या ना करे लिकन वो फैसले implement हो जाते है तो वो फैसले जो पाकिस्तान की पारलिमेट करे जो कोमी इसम्ब्ली और फेरेट करे वो भी कबूल होने चाहिए वजिराजम शायत हाकान अबासी ने हाफजाबाद के लिए यूनिवस्टी केमपस के क्याम नवाए लागों को गैस की फरामी और कई सिर्कों की तामिर का इलान किया सिहत की कौमी खिद्मात की वजीर साहरा अफजल पारण ने कहा कि मुस्मिलीग मून की हकूमत ने जितने तरक्याती काम किय हैं तो पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुए उन्हाएं गाद लोगरा के एलक्शन में आवाम ने फैसला दे दिया है कि वह तरक्य की स्यास्ट के साथ है अगर हमसे मुकाबला करें लोगों के खिद्मत में लोगों की पगड़ियां उचाल में और बद्तमीदी की स्यास्त नहीं है आएं अगर हमसे मुकाबला करना है तो लोगों के शिद्मत का मुकाबला करें। के रिपोर्ट कर रहे तो आपको बताएं कि साबिक वजीर आसम मुहमद नवाज शरीफ का कहना है। अगर आसम रिज्वान। साबिक वजीर आसम मुहमद नवाज शरीफ ने कहा कि फैसले वोट की ताकत से होते हैं। लोदरा के अवाम ने जूट बोलने और बोतान बांदरेवानों को रब कर दिया। फैसले जो हैं फैसले वो एंपायर की उंगली नहीं अवाम के अंगूठे करते हैं अंगूठे। लोदरा का फैसले जो हैं वो आज पूरी दुनिया में गूंज रहा है। आपने वोट के एतराम को यहां बहाल किया। आपने उन लोगों को प्रद किया। जिनोंने पिछले पांच साल से कुछ नहीं किया इस मुल्क के अंदर सबाई जूट बोलने के। बोतान तुराशी के ताला के फजल करम से दो हजार अठारा में एलेक्शनों में इंशाल्ला पाकिस्तान का हर हलका लोगों बन जाएगा। बैर लोगों के एवाम आपका मूँ चूमने को दिल करते हैं चूमने के। सब्सक्राइब काजू साब मेरी अच्छी आदें आज भी मेरे साथ साथ हैं और मुझे बहुत खुशी है कि अब्दरुमान काजू साब भी उनके नक्षे करनत में चलते हुए आपकी बरपूर खिदमत कर रहे हैं। मुस्लिम लीग में उनकी हकूमत की कारकर्दगी का जिकर करते हुए उन्होंने कहा कि हमने लोड शेडिंग का खत्मा किया बिजली और खाद सस्ती हुई मुल्क से दश्चतगर्दी खत्म की और कराची में अमन बहाल किया। हस्पिताल बन रहे हैं। यहां पर एजूकेशन इंसिचूशन बन रहे हैं। चाहे वो लोगरा है या मुल्तान है या साउट का कोई भी जिला है। और उसके बाद खाद सस्ती हुई है नहीं हुई। और बिजली इसी तरह से पाकिस्तान में तेजी के साथ वाबस आई है। और पाकिस्तान में हमने देश्चतगर्दी को खत्म किया या नहीं किया बोलो। सबिक वजीराजम मुम्मन वाशिप ने कहा कि मुश्म लीग नून की हकूमत काश्टकारों की फ्लाव बैबूत पर तबज़ो दे रही है। मुल्क की तकदीर बदलने वाले मनसूब सीपैट पर काम जरी है। मुल्क बर्वे मुटर्वे का जाल बिचाया जा रहा है। हेल्ट पार्ट शुरू किये हैं ताके जरीव लोगों को इलाज मुआज़े की सहलत मिल सके। हम इन्शालाव ऐसा प्रोग्राम मुटर्वे मुटर्वे मुकमल हो रही है। वो दिन दूर नहीं है कि मुटर्वे का जरीए से आप इंशाला यहां से लोगों से मुल्कां से कराची जा सकेंगे। सबिक वजीर आजम ने कहा कि आएंदा इंतखाबात में अवाम वोट के पिकद्दूस को बहाल करने समेथ बड़े पेसले करेंगे। उन्होंने ताकित दर्वाजे की डेलीज पर इंसात की फरामी और नसाई मुम्किन बढ़ाई जाएगी। आसिम रिज्वान पाक्स्तान डेल्वे न्यूज। सबरं किसले को मतीद आगे बहाएंगे यहां रक्त हुआ है प्रेक का। आप साथि रहे। कि लेखे लिए करें शर्षब्स नाइट्र पर रहर का इस्तमाल नाइट्र पर ज़िज्वाई पहले पानी में इस्तमाल दे मसभूत चड़िए और बीच का जानदा का गहार्ँ आप जुट्रे और तीस्टे पाणी के इस्तमाल दे धर कुर्चा। और फसल बाव कमाओ सर्सब्स नाइस और और सर्सब्स केंग वारा से वो गंदिन की तस की सबसे भी ज्यादा का दावार मतलब ठाथ की किले तुब विसूल जिसे अनिम मुफ्ति समझो सर्सब्स खादें जमीन की जान फॉसिल की साथ वेटम बैटर अब लिपन में शामिल बख्या खबरें मजीर आला पंजाद मुफ्ति शाबास तरीफ में वर्कर्स के मंचम से खताब करते ले कहा है कि लोग्रों के अगाम ने जूतों को शिकस दी मजीर आला के सब्सक्राद की तफ्सिल राना इत्तखा एहमत से सान्म आलगा श्चा देख उद्नगर नगर आवादे जित आफुशाली आदे करोपै कि गनारे बख्या ले खुमरा रंक सखेअपन से खके ले देख लेद अगरेना ऊलकर्स रज़ाने। इसे लोधय के अवामने हिसाब ले लिया है और जूट की शास्थ को दफन कर दिया है एक ये मशीन को उखार के आपने ब्राइव शत्मुज में घरथ कर दिया अरान खान ने आदी जूटों का आईजी जल्चे में ब्राइवाइब दिया के लोग्रा में चोरों और डाकूं क आपने लूट के लूट के लूट का खात्में कर दिया है मखालती लूट में एक मेड़ावाट बिजली पैडा नहीं की जनाब जरदारी साहब आपने अपने जमाने में बिजली के मुझे ना लगाए लेकिन पाकिस्तान की बाड़त आप लूट कर देगाए पिछले तीन सालों में किसान भाईयों को अगर सफ्ती खाथ मिल रही थी तो फास्टा मिया नवाव शरीफ को था पिछले चार सालों में पचासी अरब रपे की दो ही सड़के बनाई गई हैं मुझें शहबाश्की से पत्रेवाला में अंगर पास दुहाफूर में बाई पास तो शहाब अबुताह ब्रिट की कामेर का इलाम भी किया इस मौके पर खताब करते हो जियर मुझेकर अब्दुरहमान कांजी ने कहा कि हुए तालीम सहथ, पानी, सफ़री सहुर्यात से हर शोगर में आवाम की खिद्मत की है एमने 159 में फिर्ट रुके कुमे असली पीर अकबाल शाह ने कहा कि इनकी कामजाबी लोतरा के अवाम की भी जोचिनले में बहुत का स्वोप है खार अबद, पाक्षिन तलिवी में उज़्ज वजिर आजम शाहिद खाकान अबवासी और सादिक वजिर आजम महमद नवा शेरिक के दर्यान में लाकात हुई है जात्विंड नाहोर में विने वाली इस विलाकात में मिल्की स्वासी सुरत औहाल और दीगर आहन उमूंग पर सबात में खयाल किया गया सब्सक्राइब नीटन के कहिना है कि तस्मांगा और कम आमदन पत्ते तक इलाज की कभी लिए संसानी पर कुसी सी तबच होती जाए रावलकिंडी बबलकों में प्राइब के लक्तर फिस्जियालिजी कॉंफंस की इसकाही तक्रीब से खताब करते हुए उनकाए प्चीदा अम्राइस पे बेहतर इलाज के लिए तिदीचिएफ्ग को फराग दिया जाए उनका पिख्पशएब अम्राइस के संद्सक्राइब बिब्ली में Надशार के कहा के और रावलो कोर और नीजानाी में काइशिय के लिए पर इकोटबारा करते हुए पर अंजान देकर पागित्तान की लेक नामी में इजाथा किया है। सबर मम्मूर हुसेन ने कहा कि गुरीब और पस्माना इडाकों के अवाम का इराज माइजे की इस तक तिस सहूरतों पहुंचाने ने हुकुमत के साथ साथ किद्धी इधारे अहम तुर्दार अजाथ पके हैं। मुस्मी दून के रानुमाई ने कहा है कि लोज्रा के अवाम में तादिक वजीर आसा मुहमद नवाव सुजीद की एहलियत का परस्दाफ सुना दिया है। शेकुत पुरह में मीडियो से बाच्चीद करते हुए वजीर ममलकत इसलाइत मर्यम औरंदेप, सामिकर तर्दीज रशीद और बीची गाहनमाई ने कहा कि अवाम में जूट इसलाइत को मुस्तरब कर दिया है। रिपोर्ट करेंगे यासर हुसेद वजीर ममलकत इतलाइत मर्यम औरंदेप ने कहा कि अमपायर्ज की अमली का इंतजार करने वादने के नसीब में मायूसी के सवा कुछ नहीं। अवाम नाइंसाफी के खलाफ कुछ खड़े हुए हैं। जिस तरह पाकिस्तान की अवाम की आवाज मुहम्मद नवाज शरीफ के लिए उठ रही है। ये वही ताकत है जिस ताकत की बुन्याद पर मुहम्मद नवाज शरीफ आपके वोट के तकदुस की बहाली के लिए और आपकी इज़त के लिए वो अलम उठाया है और इंशालला ये अदल की तहरीक दो हजार अठारा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान क की आवाम की जीत का सबब बनेगी अब पाकिस्तान में फैसले अमपाईर की उंगली के उपर नहीं बलकि पाकिस्तान की आवाम के अंगुठों की बुन्याद पर होंगे रहनमा मुस्लिमी केम तर्वे प्रशीद में कहा कि ऐसा पाकस्तान चाहते हैं जहां अलाम की हुकमरानी हो अलाम मुट के तकदूस और इहतराम के लिए महमत नाज शरीब के साथ हैं जो भी मुन्तखिब वजीर आदम मकबूल वजीर आदम हुआ है उसके खility कोई ना कोई साथश शूर कर देती नवाज शरीब साथ के खलाफ ये एग कैसी साथश भूई लेकिन पहली दुख पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान के अवाम ने उससाथश के खलाफ मझगनती है! उसके ख्लाफ डिफाइस किया है! उसको कबूल करने से इंकार किया है और कल शेख उपुरा के ओवाम भी उस मज़ामत के किरवार में आपको नवाज शरीफ के साथ यगज़ती का इज़ार करते वे मरज़र आएंगे वजिराजम के राविन खुसोसी मसदिक मलक में कहा कि अवाम शेख उपुरा में साथ वजिराजम मुहमत नवाज शरीफ के साथ बरपूर यगज़ती का इज़ार करेंगे रिटाइट केप्टन मुहमत सब्देना कहा कि बाकस्तान के अवाम भी जम्हुर्यत की मस्बोथी के लिए दो तरह पुर्बानिया थी जम्हुर्यत ये पाकस्तान का मस्तक्विब है इसे पहले वजिर मुम्लकत दाखला तलाल चुवर्य लूर मेडिया के गुप्तगू करते हुए कहा कि एहल या ना एहल करने का फैसला अवाम करते हैं हमने कभी किसी अजारे के खराफ आवाफ नहें उठाई ली सिर्फ अवाम फैसला कर सकते हैं कि उनके लिए कौन एहल है हुकम रानी के लिए और वो किसे नाहिल समझते हैं दो हजार अठारा में मुस्लम लीग नून मिया मुहम्मद नवाज शरीफ जीतने नहीं जा रहे दो तहाई एक स्रीयत लेने जा रहे है उपन कौमी असम्बली जावेट प्तीफ ने कहा कि शेख पूरा के अवाम इसाफ के हसोन और इदारों की आजादी वा इस्तराम के लिए मुहम्मद नवाज शरीफ की तेही के अदल को काम्यावी के हमकिनार करेंगे जासिर हुसाइम पाकिस्तान चलविशन नियूज मुस्मिली दो शेख उपूरा के जिर्यावाले से तयारियां मुकबर करेंगे इन तयारियों के हवाले से देखते हैं मुहम्मद सुल्टान की यूरिपोर्ट शेख उपूरा के अवाम अपने हर्दिल अजीज रहनमा मुहम्मद दो शेख को कुशामदित कहने के लिए नहायद पूर जोश है मुहम्मद दो शेख के जल्से के लिए जहां इंतजामी त्यारियां अपने आखी मराहिम में वहीं महदूब कायद की इस्तक्बाल के लिए हवामी जोश्व पूरूश भी अरूज तर है शेख उपूरा शेहर की फजा में मुस्मिक मून के तरा में गूज रही है और शेहर भी मेले का समा है अदिलों के वजीर आख मिया महमन नवाश शीफ साथ का इस्तक्बाल ऐसे होगा कि इस से पने कभी हुआ नहीं होगा तारी ही इस्तक्बाल होगा इसे मैं समझता हूँ जजबा इसलिए जादा होगा क्योंके नवाश शीफ साथ अब शोहुपुरा में कोई जल्सा करने नहीं बलके एक तहरीक के सिल्सले में आ रहे हैं और वो यगीनां तहरीक इस पाकिस्तान अवाम के वोड के तकद्स की बहाली की तहरीक है मुस्लिक नियुम्ट के सबर मुहम्ट नवाश शीफ अपनी अवामी राफ्ता मुहिन के सिल्सले में कर्श पुरा के कौंपनी बाग में अवामी इजत्माश से सिताब करेंगे जल्सागा में कुर्सियां लगाई जा रही है जबके खरातीन के लिए भी अलग इजनामाद किये गए हैं जल्सागा जाने वाले रास्तों को मुस्लिक नियुम्ट के जिंदों बैनर्स और कना से सिफ जा जा रहा है पूरे शहर में हर गली कूचे से एक ही बाद आ रही है नवाश शीफ नवाश शीफ और यह सारी जजबा है जो एक कौमी जजबा है अवाम के जो शुख भूश इस बात का मज़र है कि इनके दिलों में अब भी मुहम्म्द नवाश शीफ ही बसते हैं और यहां आपको जानब कतल केस के मुझरिम इमरान अली को चार मरत की सथा का हुकम दिया है मासुन जानब को पतली के देवाले सथाथ मुझरिम के शलावताथ लेकि तक्सीम जानते है लाहर के शाहिद वफा के इस रिपोर्ट में कसूर की मासून जानब के साथ जाती और कतल के मुकदमे का फैसला दो रोज तब महफूद किया गया था इंसिदादे देशिदगर्दी की अदालत के जजद सजाद एहमद ने मुझरिम को कतल, अगवा, जियात्ती और देशिदगर्दी की दफात के तहर चार मर्तबा मौत की सजा सुनाई मुझरिम को जियात्ती के मुकदमे में उम्रकैद की सजा भी सुनाई गई है जन्वरी के पहले हफ़ते में मासूम जैनब के अंधोनात कतल ने पूरी कौम को हला कर रख दिया था बाके की इतला मिलते ही पंजाब हकूमत की जानब से मुस्तरका तहकीकात की कमेटी का कियान आमिल में लाया गया जिसमे साइंसी बनीयादों पर तहकीकात करते हुए 15 दिन में भाते में मुल synt शक्ता क्या पूर अपशिया तैंड़े में जैनब के लिए इमरान अली ने अदालत के सामने कुसूर की आठ दूसरी बच्चियों को भी जात्ती के बाद कतल करने का इतराफ किया है क्रोसीक्यूटर जनल पंजाब के मताबक इमरान के खिलाफ कतल के दूसरे मुकदमात में भी कारवाई का आगास कर दिया गया है और इन केसों के ट्राइल्स को भी बहुत जल्द पाया तक मील तक पहुचा दिया जाएगा शाहिद वफा पक्सान चलगे लिए लूँ लाहॉर जानब पत्र केस के तासले बारे रिपोर्ट करें ते लाहॉर से शाहिद वफा मजीब खबरे में आपको बताएंगे इसी बारे के तादिक वजीर आसम मुहमद नवास सुरी कहते हैं कि जानब बेटी और एहल खाना को बिला पाक्वीर इंसाफ की परहमी लाएक तहसीन है इस दाद दह्शत गबी की अदालत के जजज सजाब अहमद का पैसलाख तुश आइंड है ऐसे पैस में इंपाक की पहरी परहमी में संग्यमी का दर्जा रखते हैं जिनसे माश्टों में घिनावने जुराउं का रात्ता रोकने ने मदद ने लेगी कादिक मुदीर आता महमद मरासुरित में अब कोई हमारी बच्चियों की तरफ बिड़ी गज़र उठाने की जुर्प नहीं करेगा नाहार हाइपोर्ट को इलेक्शन ट्रेग्विनल ने इस हाक्वार को इस पैनित एलेक्शन लगने की इजास्त पे दी है इलेक्शन कमिशन के जानित को इस हाक्वार के तरफ नाहार हाइपोर्ट को इलेक्शन ट्रेग्विनल से रज्यू किया था इस हाक़डार को विक्riend के माके से इक्तियार किया कि इस हाक़डार की जानल झानल कि जयर्नल नशिस्ट और तो खलिए क्झनल धर्ट के जन्हाकरणाओ जगी जन्हा करवाए जो elexion Commission के जानल से अस्छे दिया गया अदालते इस्वार की जए कि स्टैनिट के इंदकादादात में हिस्टा लेने के लिए जरा करदाए गए चाफजात अनामसद्जी ने तमाम कानोनी तकादे पूरे किये इसलिए इस हाकदार को इलक्षन लगने की अजासत दे जाए इलक्षन करदार ने दलायल सुने के राद इस हाकदार को इलक्षन लगने की अजासत दे दी इलक्षन करदार में वजईर आदम की हमशीरा साद्जा अबासी, मुझाथ तादिक और हासिथ अब्द करीम के खिलास बायर अपीने खारच करते हुए उन्हें बेट सैनिट इलक्षन लड़ने की अजाज़त दे दी है अब कुछ बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में होने वाले आहम के शिस्स की समाथ की सुप्रीम कोर्ड की चीफ जेस्टिस निया साक्विनिसार की सगाहि ने तीम दूप्य अग्ष ने कराची में अहम वक्रदमाथ की समाथ की समाथ की दोरान चीफ स्थिस्स ने शर्जीन बेमन को हस्ताल पे जेल मंतखिल करके रिपोर्ट पेश करने का हुकम दिया चीजस्टिक ने आईजी जेल मुस्रत मंगन को सिंध की जेलों में विमारी को डाइस हस्टाल मंतखल किया गादाद उनकी विमारी उनका जिर्म और सजाद से मतालिक रिपोर्ट अजालत से पेश करने का हुक्म लिया शादोर्ट केस के लिजम शारख जेतोई को हस्टाल मंतखल करने के हबारे से आईजी सिंग में अजालत को बताया कि शारख जेतोई को दिल्की तक्लिव के वाइस हस्टाल मंतखल किया गा लेकिन बाद में दूसरी निमारी को तच्छीज करते हुए दो हफ़ते हस्टाल में पोड़े निखवानी रखने का कहा, चीफ जस्टिक में सराल किया कि इस मद शारुक जसोई कहा है, जिस पर आउजी जेल में जवाब दिया कि वे गुजशता रोज हस्ता आउज पो जेल मंत किल कर दिया गा है, इस पर चीफ जस्टिक में कहा कि जब हमने मोटिज दिया, तो आपने इसे जेल मंत किल कर दिया, लिजजी मेडिकल कॉलिज और इस में सिस्टिक में केस की समाथ में चीफ जस्टिस पर उपलिका हुकाम को हजाएट थी, कि सिप्रीम कोड की जानिब से बनाई बोई इंस्टेक्शन टीम जब चाहे मेडिकल कॉलिज का दोरा कर सकी है, इं 28 प्रोफेसर्स की असामिय अपर फिर्फ चार प्रोफेसर्स क्याम कर रहे हैं, अथार्वी तर्मीन के बाद लुटाक से सुगन को नंतकल होने बारे इस इदारे का एक अहम केस, सिप्रीम कोड के जोरे इलतबा है, जिसकी वज़ा से नई भर्तियों का मौमदा हल नहीं हो चीफ चेस्टिस में कहा कि इस केस को फ़री चार्टर खोल कर देखेंगे के मौमदा क्या है, डॉक्टर सीवी जमानी ने सहुल्यात के हवाले से रखाया कि जीपी अंसी में मरीजों को तनाम मत्रुबा सहुल्यात पराहम की जा रही है, तोटकाप्टर काम स्कुन को हटाने सनातारी कोईश के दारान में ने अदालत की जाया कि ज़चों को बेसर सहुल्यात पराहम करने और तुख्ता स्कूल को बेजने के लिए इकवानाब कर रहे हैं, तर चीफ चेस्टिस में कहा कि इस हडाले से पहले रिपोर्ट मरत्ब करके अदालत में पेश करें, तब-चेस चीफक्रसिस में सकेटरी तारुम को तुफ़ा स्कूल का दारा करने और उन्हें तुनाम जूरूरिस सहलिया पी सराहन करने का हुकम दिया। चीफक्रसिस में कहा कि सिंद्ध के 4200 स्कूलों में पीने का पाने भूल जब जब तक नहीं, इससे में भी एक्दामाब करें। हराइय वन्पर मुसाफरें को कि ठेश काताल्स पेहल से मिशानी पेस्क के दाइडान के इस भूंग के ग्रेक्तिसिस ने पर यंक्ाम हवेशन को हुबार एजिएर होँ कि बीशाइब के फिरांग बार Thomas प्काम कर्या और ग्रहस्टोर्य में ग्राइड सुमॉर। कि जेस्टिस में अस्तिस में अस्तिस को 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 बाइस के नहीं बन रहे। एसे निक्बाल ने का कि गवादर पोर्ट की तक्वील से वस्ती एश और दीगर मौलक के साथ 30 सरगरी में इजाफा होगा और मैशित को मजीद फ्लोग में लेगा। बाद में मीडर से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर दाखला ऐसे निक्बाल ने का कि अद्लिया रियास्त का आम तरी स्टून है और हमने अद्लिया के तमान स्थास्वें पर अमल दरामत किया है। लेकिन पार्लिमेंट का इत्राम भी किया जाना चाहिए। अगर कोई पाकिस्तान में स्वासी बेयकीनी स्वासी बहरान के परबा करने का जरिया बंदा है। तो उसे अद्लिया पुर्दार पे मज़र सानी करनी चाहिए। हमें एक जिन्हदार काम की असियत से कमाम उडारों को अपना अपना फिर्वार अदा करना है अद्लिया पाकिस्तान अपनी रियास्त का सतून है और हम अद्लिया का इतराम करते हैं इसी तरह तालिमन्ट भी पाकिस्तान की रियास्त का सतून है इसका भी उत्राम किया जाना चाहिए और उसके इलावा कातिस्तान की हथिमत भी मॉन्ट किव हथिमत है जिसको थेख करोड अवाम का मैंडित मिला है जिसको फराम कीया जाना चाहिए वफाती वजीर आसर इक्बाल ने का कि अवाम ने निसम लीग मून की पालिश्यू पर इत्माद का इजार किया है और यही हमारी काम याभी है ताहिर कलासरा पीटीवी नियूस लहोर और दूसर जाहिक जिसासर अग्बाल का कहना है कि तरागी सिस्वाबर तक अवाम जान चुके हैं कि शजीद खानदान के खिलाथ इंतकामी कार्णवाई हो रही है मारवान में लीडियों से गुस्तिगू करते हूं वजीर बाकना ने कहा कि साविक वजीर आताम महमर दावाशरी की माईनी के सैस्थ में पर पूरी दुनिया मुतजिये हुए और कहा गया कि ये ज्यादती है एक विज़ान ने कहा कि आवाम बाचाओर हो चुके है लोगो ने जाली गुलेच की स्याकत को मुक्तरक कर दिया है वजीर बाकना ने कहा कि अंभीता बर्तारिया और माओवी के दोरे में आल्मी स्था पर रजाज़ किया है कि पाकिस्तान के सलाव ताबंदियों से दोशक बिर्दी के सलाव जन्म निताफिर होगी हम इज़त से दोल्यों के दूस्रे ममालिक से तालव चाते हैं चीप अभी साथ जर्नल कानल जावएद बाज़गा में उन्म सक्यूर्टी कॉंफर्स में शेकर के लिए जर्मी पहुँचे हैं जनर्ल कनर जावेद बाजगा, आलमी और इलाका इस्तलामती सुरत इहाल से मुतालिक पाकिस्तानी बाकिस के आगाह करेंगे आर्मी चीफ कॉंफरंस में शरीक आलमी सिबल और असकरी गयादत से भी मुलाकातें करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग मूल की हुकूमत माष्टे में सिमाजी इनसाफ के लिए काम कर रही है मदबूत माईशत और दूस्ते एहदाफ के हुसूल के लिए सब को मिल कर काम करना होगा लाहर ने स्टेट्बंक पे साबिक गवर्णर डॉक्र इश्रत हुसैन की किताब गवर्णिंग दा अनगवर्नबर की तक्रीब रूनवाई से ख़टाब करते हुए वजीर आला ने कहा के किताब में मुल्क को दर्पेश मुश्किदात और चैलिंज्स की तही निशान रही की गई है और इनकी रौश्णी में कौमी इदारों में बेहतरी दाना होगी उनने कहा कि पालिसियों की बदालत मुल्क में तरक्वी का अमल तेज हुआ और बिज्दी मंसूदों के जरीय तरक्वी और रोश्णीयों का तफर्षिन हुआ महमत प्रासदी ने कहा कि पंजाब में तरक्याते मंसूदे मायार और शपाकियत के अकास है जिनमें अवाम के और्बे रुपे बचाए गए तक्रीब के किताब के मुसंद डॉक्टर इश्टिस हुसाइन ने खिताब करते हुए कहा कि वजीर आला पंजाब में गुड गुवाइमन्ट के जरीए ना सिर्फ हुकूमत निजाम को बेहतर बनाया बल्कि अपने वीगन और खुवत और इडादी के जरीए तालीम, पहत, ट्रास्पोर्ट और बीगर शोडों की कारकर्द भी बेहतर बनायी मज़ीब आकुटांगी के अजबत पाकिस्तान फांडेशन के जरी इतमाम उखुवत की नाकाबल यकीन कहानी अजबत पाकिस्तान के जबानी के बहुचत और तक्रीब का अनकाब किया गया तक्रीब तक्ताब के चेर्डन पैनेट मिया और अजबत अरबानी ने कहा के रिपाही तंजीमों अजबत पाकिस्तान फांडेशन और उखुवत ने जो काम शिरू किया है इसके इस यकीन को बसी तक्वियत मिलती है कि माश्टों में ऐसे अफराब मौचूट हैं जो मिल्क के गरीब और पिस्से हुए अदाम के खिद्मत का जजबा रखते हैं अजबत पाकिस्तान फांडेशन के बाली रूकन और सेकुर्टरी सेनेट अमजद तव्यस मलिक ने कहा कि मिल्की और बावन अख्वाम इस सथा पर पाकिस्तान के खुलाप प्रतगंबा किया जा रहा है हुए ने कहा कि अखुगत ने जो काम शुरू किया और जो मौडल मतारिफ कराया इसकी दिनिया भर में सताइश की जा रही है और इस मौडल को केड़ स्टेडी के तर पर आलमी शोरत याथता हादर यूनिरस्टी में तरहा जा रहा है उने कहा कि अख्मत पांडिशन ताखिस्टान का मकसद बेबस और गरीब बिचों की तालीमी मयादान में होसलाए करना है और अख्मत पांडिशन ताहिए में दूप बाहादिन के पस्मांदा अग्राप में काम करने के इलादा खुरीब और नादार तिल्दा किरिये बड़ी इमाम और बाराकों में भी खिर्मात पर अंजाम दे रही है जिसमें बड़ी इमाम के इलाके में स्कूल और बाराकों में शेल्टर होम का मनसूबा शामिल है तक्रीब के अखुवत के सब्रह डॉक्टर अजद काकिब ने भी खताब किया तक्रीम में बड़ी ताबाद में अराकीन पार्लिवान, इंसानी हुकूक के वजीर मुंताथ अहमद तारण और आला हुकाम के इलावा बड़ी ताबाद में मुख्लिप शोमों से तालुक रखने वाले अफ़ाद में शिर्कत की उम्हेर कश्मीर और बिल्गि पल्दिस्तान की विफाकी वजीर चाहदी मुख्लिप बड़ी ताहिए नई शाहकोट के नवाही कस्दों ने फरामी सुझाज की तप्रीब से किताब के दोरान कहा है कि आज जब पाकिस्तान तरफी की मनाजिव की तरफ रहा है तो तराम स्यासी जनातों को हुकूमत के साथ मिल कर पाकिस्तान की तरफी और खुशादी में अपना किदार अदा करना चाहिए उन्हेर कहा कि तमाम हर्मा और इंटकामी कारवाईयों के बारचूद मुस्लिम लिग मून की मक्बूलियत पर नहीं हो सकी उन्हें कहा कि ताकिस्तान में बिला तफ्रीक, इंस्ट्रस्ट्रक्चर, तालीम और सिहत के रंसूबों पर काम जारी है और हल्का अन्मे एक सब्सक्रावाईयों के अर्दों रुपे पर प्रफ्याती काम भी मुस्लिम लिग नून का ही कारणामा है विश्वाई पर दिफाई पादावार एंड साइंस अं तक्नोलोजी इजाना पंदीर हुस्तान का कहना है कि स्वावची अनासर नवाज शरीक को ना को सियासत से आउट कर सकते हैं और ना मुस्लिम लिग नून में फूट बलवा सकते हैं मुस्लिम पाकितान के सबसे मकबूल लीडर हैं उनको सियासत से दूर करने का मकसद बर असल पाकितान को अदम इस तहकाम में उत्तला करना है और लुट जारी स्वेज रस्तार तरफ़ी को सबुतास करना है शेख उत्तुरा के इलाके जुलार पूबी गवर्मिन प्रामरेस के मिडल स्कूल का दर्जा देने तो स्कूल जो इन आरत का संगे दुन्यास रखने के माके पर अवामी इस्तमस से खिताब करते हुए जालत अंदी हुसान का कहना था कि मवाशुदिक की माजूदा तर्फ़ीक इस्तादार की लगी बलके वोट के तकद्स और निजामे अदल की बहाली की तहरीक है मजीर आप से बताएं कि वजिता के वज़ीर मजभी अवेर तरदार महवद यूसुफ का कहना है कि मजीर में तरक्यासी मंसुबों के समराथ आधाम पर पहुचना शुरू हो गए है मांतोरा के दराही इलाके में मकादी इमाइदीन और बज़ियाती मुमाइदों से शताब में उन्होंने कहा कि जिना भाड़नी कोई गैस बिजली और सर्गों के तामीद के लिए अब दो रुपय की तरक्यासी मंसुब शिरू है हासर में कामिराद के विजाके वजीर अकर्म खान दुरानी का कहना है कि पीडियाओ ने साबर पक्टुनखा के आवाम को धोके के सिवा कुछ ना दिया हम जीदो मारों के स्यासेश पर यकिन नहीं रखते गनले के मुझत अलाकों हो गर्से से के शिताब करते ही अकर्म खान दुरानी का खेछा कि मुझत रखकी क्ब्दिली विज़ाके हुचिरा के बदालत आई है उन्होंने कहा कि विज़ा के विज़ाके काडίνा मुझत तरह के मनसुब बो चुकी है जिनकों अंकरी प्राम भी शुरू हो जायदा उन्हें के विताफिय हुकुमत के अवाम को तमाम बर्टेश मसाल के हल के लिए संजीबा इब्दामाद किये है उन्पारी हुटू के विताफिय वजिए में पास अहमत तारर का तहना है कि पस्मादा बेहाद को शहरों के बराबर तरक्ति देने का सफ़र जारी है मुल्डी पराओ दिन में मुकलिब तरक्याजी मनसुदे के इस्ताह के माक्षपर जलसे से खिताब करते हुए दिसाकर दिन तरक्याजी में के लिए इनतखावी बादों के तक्मीर के लिए कोशा है और अब ख़बर मक्मूजा कश्मीर से जहां आद मुकरमल हर्दाल की गई जनक्सद संटर जेल सिरी डेडर से कश्मीरी नजरबंदों की जन्मु खिते की जेलों में मुनतकि दिन बारती सुप्रीम कोट की तरक्से शुपईया में शहरियों के हालिया गतल में बारती फाज़ियों के खिलाफ पुलिस की एफ़ाया पर हुक्ड इंतना और हुर्यत रहनुबा मुहमद यूसुफ नदीन के बहिमाना गतल के खिलाफ इसजाज करना था कश्मीर मेरिया सर्विस के मताबिक खटाल की काई स्यद अलिगीडानी, मीर बाइस, उमर फारूक और महमद यासीन मलिक पर मुझतरका हुर्यत कायाद ने दी थी कटपत्वी इंतजामिया ने लोगों को एकजाजी मुझाहरों से रोखने के लिए सिर्यनगर, बढ़गाम, शुपैया और बीगर कस्बों में ताबंदिया नापिस कर दी थी और बड़ी पादाब में भारती फाजी और कुलिस एहल का ताइनात कर दी थे इंतजामिया ने मकमुझाबादी में रेल पर्विस भी मौफल कर दी कुल जमाती हुर्यत कांफंस के चेर्मान स्यद अली जिदानी, जम्य कश्मीर लिबरेशन कंड के अलील चेर्मान मुहमद यासीन बलिक की अवादत के लिए आज सोरह हस्ताल सिरी में गर गए मीरवाई समपारूक, मुफ्ती नासर लिस्काम और मतादिद घुर्यत परानुमा और कार्टन भी जासीन बलिक की अवादत कुरिया हस्ताल गए और उनकी जल्द सहतियाबी के लिए दूआ की दूसरी जानी भारती फाजियों ने बलवाना बडगान और बांडिकुरा के अजला में बड़े पैमाने पर महास्ते और तलाशी की कारवायां की फाजियों ने तलाशी आपरेशनों के खिलाफ मुझारे करदेबालों पर ताकत का बहशियाना इस्तिमाल किया काबिस फाजियों ने पांच अपराट तो गुरिफतार भी कर लिगा मत्मुदा कश्मीर के बाद आपको आगाह करेंगे आपरेशन बड़न फसाद से मुल्ट बर में आपरेशन बड़न फसाद का अमगाबी से जारी है पंजाब रेंजर्स फासिदारों और इलीट फुरिस ने देरा घाजी खाम में कारवाई करते हुए तीन दश्यक गर्दों को हलाग कर दिया I.S.P.R. के मताबिक खुफिया इतलाब पर कारवाई के दोरान सेप्रिडी फोर्सिज और दश्यक गर्दों में फारिंग के नतीजे में दो रेंजर्स एल्कार भी जखमी हो गए सेप्रिडी फोर्सिज ने दश्यक गर्दों से बारुदी संगे रॉक्र प्लांचर्स गर्नेड और अप्रहा और गोला बारुदी बारा मत कर लिगा खर्दाने के बारों में बसीर आत्म कमशीर मिस्ता इस्माईल कहते हैं कि रमासाई जीडीपी की शराच छे पीसद होने की उम्मीद है जो के मुल्क में बस तालंग की तबसे बड़ी ग्रोथ रेट होगी कराची में युनाइटिड मेमन की जानिब से इशाओयों की तक्रीप से कुताब करते हैं मिस्ता इस्माईल ने कहा इस माह से इस टेक्स रिटर्न वापस कर दिये जाएंगे और चार खरब रोपर तक टेक्स रसूली का हड़ा फासिल कर देंगे कराची में इस सिंध भर की तरफी मुस्लिम लीग नहीं का उयन है बलुचसान पुलिस के ATS बाच की पाफंगाउट ट्रेड कोईटा में हुई उससी इस बाद देशब गर्दी के कोईस्ट में 220 अहलकारों के इलावा 30 जवानों ने कालिस इमिलिकेशन के शोड़ों में पड़ियत हासिल की बलुचसान मीर अब्द्र प्दूस बजिंचे ने तक्रिश के शिकात करते हुए कहा कि बलुचसान में आर्म जोनियर पलिस के जवानों और शोड़ा के अर्बानिया रंग ला रही है और वो गिंदूर में कि बलुचसान का मुल्क और सुबा बलुचस्तान से मुकंबल खातमा हो जाएगा इस वाकत पक पास आउट होने वाले जवानों ने शांदार अम्ली मुझाहरा किया तद्वियत में नुमाया कार्दगी का मुझाहरा करने वालों में इन आमाद भी तक्सिम किये गए तिस्व वज़िव आला सुलियत मुराद अली शाह का कहना है कि अवामी सलाह और वहबू के मंसुबों की बबब तक्मिल को यकीनी बनाएंगे जैकर बबाद में हार्स और सेटल शो भी खिताब करते हुए वज़िव आला सिन ने कहा कि तिन हार्स और सेटल शो हमारा तारीशी वर्था है दिविश्टा बंस में अमन और अमान के खराफिर रपहाल के बाइस ये मुला भी उतासिर हुआ ता हम काम अम के बाद ये मुला फिर से शुरू हुआ है जो के हर साल मुलक्त किया जाएगा उन्होंने कहा कि जैसा परबाद में सरकूत अजाल बिछाने और दिमन माज़ेडी के कराम समेट तमाम मुतालबाद के लिए जंद इग्दामाद किये जाएंगे इसे बारे मज़ी तफ्सील से आगा करेंगी नमरा सोहेल पाकिस्तान के इवाने बाला की तारीख, कारवाईयों और पाकिस्तानी सियासत में इसके किदार की एहमियत से मुतालिक साब्फ़पा की वजीर इखिर इतलाद, मुसार मेमन ने तक्रीफ से खिताब करते हुए कहा कि इस किताब को लिखने का मकसद आम आदमे को सेनिट से मुतलिक वो आगही वाला हम करना है जिस तक अवे उनालाई को दो किताब का है, अख्ठार मियां यह हिसा है याजमा नहीं यह सोचा कि अपने आपको अकाउंटिबिलिटी के लिए पोश्क किया जाए तो हमने क्या किया क्या क्या प्रदेलिया आने चाहिए उसके क्या फर्म साने चाहिए प्रक्रीप से खताब करते हुए मार्भी मेमन ने कहा कि उन्हें हमेशा अपने वालत को एक बेलॉस लीडर की तरहां काम करते देखा है मार्भी मेमन ने कहा कि उन्हें अपने वालत से सीखा कि तनाज्यात की सियासत से कभो किसी का भला नहीं हुआ It's not just about the Senate. It's not just about politics. It's about values in politics. और ये जिस वैलियूस हैं, पॉलिटिक्स में ये जो हैं, अब खतम हो रही हैं, पुरानी जो अच्छी वैलियूस हैं. मैं उम्मेद करते हूं इस किताब से जो सियासत के अच्छे वैलियूस हैं, ट्रिडिशन सेंबों वापसा हैं. तक्रीब में आए तमाम मुकररीन निसार मेमन को इनकी काविश पर जबर्दस अलसाथ में सिराद तहसीन पेश करते हुए उमीद जाहिर की, कि इस किताब के जरिए पाकिस्तान की शोबह सियासत में नए दोर की तकाजों के हवाले से इंतहाई मुसीद मालूमात हाफिल होगी निसार मेमन ने अपनी के पार में इवाने बाला की कारवाईयों सम्थ आने जाले दोर में कौमी से लामती के मुक्सित अमूर पर रोश्टी डाली है नम्या सुहिर, पाकिस्तान टेलिविजिन यूज, इस्लामबाद आजात कश्मीर में मुस्म बाः पिस शजरकारी महिम्त आउगाई एक उपिता गया वधिर आजातन आजात कश्मीर में शजरकारी महिम्ता इस्लिविए और लाग दस हजार कोदे लगाने का हदख अकलर किया है रिपोर्ट करेंगे निज़क्रबाद से हमारे नमाइद अबील अहमेद खान मौसम में बहार की शज़कारी महिम के स्लिशने में महिसमा जनलाद आज़ाद किश्मीर के जरे अहत्माम तर्लाली के मुकाम पर मनकदा तकरीब से खताब के दोरान वजीर आज़म आज़ाद किश्मी गाज़ा फारूक हैदर खान ने कहा कि जर्लाद मौसम और आब अहवा पर मस्बत असराद के साथ साथ रोहानी तख्कीन के हामल भी होते हैं इन्हों ने कहा कि जर्लाद के तहफ़ज और फुरोग के लिए तबाव वसाइल बरोई कार लाए जाएंगे तकरीब से आज़ाद किश्मी के वज़र गिल्लाद पग्दार्मी रखबर ताबीने के औराखीन और महिकमा जर्लाद के हकाम में भी खताब किया इसके पहले वज़र आज़ाद किश्मी ने मज़फराबाद के मुआहि अलाके चंडाली में बेदार का पोड़ा लगाकर आज़ाद किश्मी में मौसम बाहर की शजरकारी महिम का इस पताह किया महिकमा जर्लाद की जानव सिधी की ब्रीफिंग में वज़र आज़ाद किश्मी को बताया गया कि वज़ारत मौसमियाती तबदीली की जानव से आज़ाद किश्मी में 96,10,000,000 पोड़ाजात लगाने का हदफ मकरर किया गया है आजमा अदाद किश्मीर को बताया गया कि महिकमा जनलाद के साथ साथ सिवल सोसाइटी, एंजियोज और पाक फोड़ भी शगरकारी महिम में मौावनत करेगी अपनी अपनी जबदारी बसूस किया अपनी आने वाली नस्रों को महुलादी हाथ साथ से महफूज रखने के लिए शगरकारी के साथ साथ शगर प्रवी भी अज़हब जरूरी है अजे नामट खान, पाकिस्तान तलिवीन न्यूज तोनाली, जुलन गफादाद, आज़ाद किश्मीर जकूता जीन, उसमिल्ना नहोरी गुतिशता रेथ लाहर ने इंत्काल कई गए है मौना नहोरी का ऑस्तन तलिविजन के नशोर वाला जिनक वाला जिनके नशोर किरदार थे मौना नहोरी की जिंबगी के हवाले से सब्सक्राइब की ये खुसी रिपॉर्ट ये घर के बाहर बच्चों को कहानिया सुनाता था तो कभी अतने घर में अकेले हुजी कुबा जिन का रूप धार कर माज़ी की यादों को ताजा करता रहता था वो भी दिन थे ये बच्चों का पसंदीदा के डाल जो हूँ सुक्राइब के आता तो ना सिरस बच्चे बच्चे बड़े भी इसकी मासूल हरकतों से फूप लुट कंदोज होते जेना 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 छोते से घर में चार बच्चों और एक महबद करने वाले बीजी के साथ तो ना लहारी बेवस्टी का मुझस्त माँ बना हुआ था निकार कभी छूते हैं यहां बड़ा नहीं होता तो कौम का असासा होता है घर में चलते हुए रकूता जिनके कदम लड़कडाते तो जरूर के लेकिन शुकर है कि मुश्किल की इस घरी में उसके अपने इसका हमेशा सहारा रहे रगूता सिर्फ घरवालों का नहीं हम सब का था हार रहेगा हम हमेशा इस प्यार संकार की कदर करेंगे सद्रा आसिम पाक्स्तान चलेवशन नियूज लाहार करदे हमेशा समयूई चलेवशन नियूप करेंगा ले इस चलेवशन थाउने नियूज अएपनाट्टान मूस्तान चलेवशन थाव दोन्यवी दा इस तैसिते अग्श्यकिन प्यार धर्म्ने जोब चिंटाओ्या President Ronald Reagan dedicated the March 22nd launch of Columbus Space Shuttle to the valiant Afghan Mujahideens or Jihadis and termed their struggle against the Soviet occupation forces as a representation of the man's highest aspiration for freedom. When I was young, Pakistan was a normal country as any other country in the world. Jacqueline Kennedy flew to Karachi. The people visited us. Kul and Elizabeth went to the Khabar Pass to chat with the tribesmen. We were a favorite tourism destination for many. We were hosting World Cups of Hockey and Cricket, besides many other multinational events. World Bank turned Pakistan in 1963 as one of the most progressive and dynamic developing country in Asia. The 70s were nothing less than a disaster for us, but even the separation of eastern part of our country and the political upheavals thereafter did not change the society as deeply as the event of 1979. The year of the Soviet Union emulated Afghanistan and the Iranian revolution happened the next door. It was only then that we started learning that we were not only Muslims, but Sunnis and Shias. It was also the time that we were drawn to conviction of fighting Soviet invasion and also challenging communist ideology with another ideology. With the able intellectual assistance of the free world, a service was designed in one of the Western universities for Madrasah, wherein jihad was fed to young minds in a concentrated doze, without context or explanation. An exception was created using a self-defense clause to justify the declaration of jihad by non-state actors. Young men were recruited from all over the world, radicalized, and then left and disowned after they had delivered us the success. Ladies and gentlemen, I apologize for a long lesson on history. But while it is a history for you, it is still very much a life issue for us back home. As a very large number of people are radicalized, harmed, and empowered politically and ideologically. They cannot be wished away just because we don't like them anymore. Please don't. We are harvesting what we soared 40 years back. So it will be a while before this courage is eliminated in brutality. But first, let us stop calling it jihadism as it is nothing else but terrorism. It is rather long context. Let me now come to the story of Pakistan's struggle against extremism, terrorism, and so-called jihadism. Pakistan Army has waged a relentless and bloody fight against terrorism and violent extremism at a monumental human and material cost. Over 35,000 Pakistanis have lost their lives. Over 48,000 are critically wounded or disabled. Financial costs exceed US 250 billion dollars, only a fraction of which is actually shared by our global partners. Today I can say with pride and conviction that there are no organized camps on our side of the border. However, presence of terrorists of various hues and colors cannot be ruled out. We still have their active and sleeper cells who are hiding in mountains, border towns, and 54 refugees camps besides some major towns and cities. For your information, of the last 130 terrorist attacks in our border areas last year, 123 were conceived, planned, and executed from Afghanistan. We understand their predicament. Therefore, we do not blame them. But instability in Afghanistan is also hurting us badly. And it is happening despite the presence of the most of the most powerful alliance in Kabul. Ladies and gentlemen, unfortunately, Afghanistan's success of 2003 was lost when resources were pulled out prematurely for war in Iraq. Today, after spending more than 1.4 trillion, the situation can best be described as a stalemate. But to my reckoning, the cause of stalemate is not Haqqani Network or TTA, Taliban of Afghanistan, as they had been almost been defeated 13 years ago. It was the pursuit of a wrong strategy that led to their resurrection. Let me say that the popular assertion of TTA not being defeated in and futility due to presence of part of their leadership in Pakistan is not correct or hopeless. We defeated Al-Qaeda, Tariq-e-Taliban Pakistan, and Jemaat-ul-Ahrar, while their savings still exist in Afghanistan at a mere fraction of resources applied on the other side of the border. Now, instead of blame-gain, it is time for NATO and allies to conduct an audit and and introspection to find out the causes of this stalemate. Ladies and gentlemen, in our war against terror, military operations were not the only thing that we were conducted. We realized very early that the complex problem of violent extremism could not be handled through military operations only. First and foremost, we generated public opinion to defeat the terrorist narrative. We also formulated the National Action Plan, termed at fighting terrorism and gradually rooting out extremism. We launched Operation Azul-Fasad, Eridication of the Tumult, in 2017 with the aim of firstly targeted panatic and enhanced law enforcement operations to locate and destroy the residual terrorist presence across the country. Second problem of our campaign comprises supporting the National Action Plan that involves better prosecution, policing, education demands, along with curbing terrorist financing and hate speech. Equally important is our information plan aimed at discrediting the terrorist ideology, including the disuse of terms like jihad and caliphate. Most recently, 1854 eminent Pakistani religious scholars, representing all schools of thought within Islam, teamed up to issue a resounding fatwa against violence, extremism and terrorism in the name of religion. Called the message of Pakistan, it banned suicide bombing and jihad, other than the one sanctioned by the state. Ladies and gentlemen, our successes have been made possible by the collective resolve of our entire nation. However, we are far from done. It is my sincere belief that Pakistan's lasting domestic peace hinges on peace and stability in Afghanistan. Therefore, despite our limited resources, we are trying our best to support peace to our neighbours in the West. Please remember that times our efforts are curtailed by capacity and not by will. Pakistan and Afghanistan are sovereign countries. Both countries have a right to peace and progress. However, this will only be possible if our respective soils are not used against each other. In this regard, two aspects are important. Firstly, we still have daily 2.7 million Afghan refugees in our country, whose concentrations are routinely used by TTA and Haqqani Networks to recruit, morph and melt. It is time for these refugees to be repatriated with dignity. It is the only way we can ensure that no one is misusing our hospitality and soil for mischief in Afghanistan. This is possible at a fraction of the cost of war in Afghanistan, which is currently around $46 billion per year. Secondly, our borders with Afghanistan is highly torus. We have unilaterally taken many steps to ensure proper management of this border. We have raised tens of new border-specific units, built hundreds of new border surveillance posts, and have now started the process of fencing 2300 kilometers of the border. We are putting scanners and biometrics at the border terminals to ensure that while common awans are facilitated, miscrits and terrorists are prevented or arrested. Furthermore, we are fully committed to the international consensus that political reconciliation is the only solution to one issue. While we are actually supporting the new U.S. study in the region based primarily on kinetic approach, we are not leaving any stone unturned to try and do our best in bringing the parties of the conflict to the negotiated table. Ladies and gentlemen, despite the seeming frustration, very few countries have achieved as much as we have in our war against terror. With over 1,100 Al-Qaeda operative kills and other 600 headed over to U.S., Pakistan is instrumental in disruption and decimation of Al-Qaeda from Afghanistan and Pakistan. But the struggle continues as the threat is morphing. Intelligence agencies of multiple countries have confirmed the ongoing relocation of fleeing dice fighters to Afghanistan. Being worsted by perennial instability in Afghanistan, Pakistan has legitimate concerns about its new threat joining the roster of over 220 terrorist outfits. So far we have been successful in denying any foothold to dice in Pakistan, but we are very concerned about its unchecked growth in the neighborhood. We need to counter the threat much more proactively through collaboration and cooperation. The war against terrorism and extremism will take some time before the world is free of it. Therefore, we all have to be patient and remain steadfast. We need to first counter terrorist narrative with a superior narrative before breaking their back. Unfortunately, we have not done enough in this regard. Finally, trust, cooperation and sharing will work and scapegoating vote. To conclude, ladies and gentlemen, let me say that the terrorists thrives on our deviant and feet on our inability to come together against them. I humbly call upon all of you to deny them these things in our collective armor. Please realize that it's a global problem and needs a global approach. Lack of focus and commitment in individual efforts won't take us anywhere. I thank you. Thank you. पिर जंग लड़ी और मताबुत जाने कुर्बान की एक मुखसद ने कुछ के बाद आप लाए सकते इंगे नियूस है ट्राइम्स